Everyone, hello standard fourth. इस सेशंस में हम इस चैप्टर की जो एक्सरसाइज है उसको डिस्कस करेंगे। फर्स्ट एक्सरसाइज का नाम है कहानी से। सुनीता को सब लोग गौर से क्यों देख रहे थे? तो वो उसकी पहिया कुर्सी पर चलती थी इसलिए। सुनीता को दुकानदार का व्यवहार क्यों बुरा लगा? क्योंकि दुकानदार ने भी दूसरों की तरह जो चीनी की थैली थी वो सुनीता की हाथ की जगह हाथ में देने के लिए बल्कि उसको उसकी गोदी में रख दी। मज़ेदार। सुनीता को सड़क की ज़िंदगी देखने में मज़ा आता था। क, तुम्हारे विचार से सुनीता को सड़क देखना अच्छा क्यों लगता था? क्योंकि सुनीता को बाहर की दुनिया अच्छी लगती थी इसलिए। ख, अपने घर के आसपास की सड़क को ध्यान से देखो और बताओ तुम्हें क्या क्या चीज़ें नज़र आती है, लोग का क्या क्या करते हुए नज़र आते हैं। तो जब हम सड़क को देखते हैं तो हमें अक्सर क्या दिखाई देता है कि कई लोग, कई सारे लोग आते जाते, दुकान, वैसी सारी चीज़ें हमें दिखाई देती हैं। अब है मनाई मनाही। फरीदा की माँ ने कहा इस तरह के सवाल नहीं पूछने चाहिए। फरीदा पहिया कुर्सी के बारे में जानना चाहती थी पर उसकी माँ ने उसे रोक दिया। माँ ने फरीदा को क्यों रोका होगा? तो माँ ने फरीदा ने इसलिए रोका होगा ताकि सुनीता को बुरा ना लगे। क्या फरीदा को पहिया कुर्सी के बारे में नहीं पूछना चाहिए था? तुम्हें क्या लगता है? तो हम ये कह सकते हैं यदि सचमुच फरीदा इस पहिया कुर्सी के बारे में जानती नहीं थी तो उसे पूछ लेना चाहिए था, क्योंकि सुनीता ऐसी लड़की नहीं है दूसरों की तरह, इसीलिए। अब देखो, क्या तुम्हें भी कोई काम करने या कोई बात कहने से मना किया जाता है? कौन मना करता है, कब मना करता है? तो हमें तो तब मना किया जाता है कि जब हम कोई शैतानी करते हैं, शरारत करते हैं, तब हमारे टीचर्स, हमारे पेरेंट्स हमें डांटते हैं अक्सर। अब देखो आगे की एक्सरसाइज, मैं भी कुछ कर सकती हूँ। क, यदि सुनीता तुम्हारी पाठशाला में आए तो उनसे किन किन कामों में परेशानी होगी? तो उसको तो पहले सीढ़ियाँ चढ़ने में परेशानी होगी, फिर दूसरे बच्चों के साथ खेल खेलने में परेशानी होगी। उसे यह परेशानी न हो इसके लिए अपनी पाठशाला में क्या तुम बदलाव सुझा सकती हो? तो हम ऐसा कह सकते हैं कि जब हम खेल खेले तो वो बैठे बैठे वो भी खेल सके, ऐसा कुछ खेल है वो खेले। अब देखो प्यारी सुनीता, सुनीता के बारे में पढ़कर तुम्हारे मन में कई सवाल आते और बातें आ रही होगी। वे बातें सुनीता को चिट्ठी लिखकर बताओ। यानी कि यहाँ आपको क्या करना है, लेटर्स लिखना है, एक पत्र लिखना है। तो थोड़ा सा बता दूं कि जब आपको किसी को चिट्ठी लिखो, किसी को लेटर लिखो, तब आपको क्या करना है, ऑलवेज पहले डेट डालनी है, फिर अपना एड्रेस डालना है। डेट और एड्रेस आपको ये लेफ्ट साइड करने के बाद आपको देखो यहाँ आपको जिसको पत्र लिखना है, जिसको चिट्ठी लिखनी है, उसका नाम लिखना है और कहना है प्रिय सुनीता। फिर उसके बारे में आपको लिखना है कि प्रिय सुनीता, मैं तुम्हारी परेशानी है समझ सकती हूँ। आप ऐसा भी लिख सकते हो। उसके अलावा कह सकते हो कि हाँ, हम इस परेशानी से निपट भी सकते हैं, तुम हिम्मत वाली लड़की हो, बहुत ही अच्छे ख्यालों वाली लड़की हो। तो फिर आपको वहाँ ये सारी बातें लिखनी है। फिर आपको यहाँ आपको लिखना है तुम्हारी सहेली रिया। तो ये यहाँ रिया है वो लिख डालना है। तो आप ये चिट्ठी है इस तरह लिख सकते हो, पहले डेट, एड्रेस, सिटी, फिर यहाँ जिसको पत्र लिखना है वो, फिर आपका जो मेन टॉपिक जो आप उसको कहना चाहते हो, पत्र में जो आप कहना चाहते हो उसे, वो आपको लिखना है। और फिर यहाँ तुम्हारी सहेली, तुम्हारा भाई, तुम्हारी बहन एटसेट्रा। तो इस तरह चिट्ठी है वो आप लिख सकते हो। अब देखो पेज नंबर 105, कहानी से आगे। सुनीता ने कहा, मैं पैरों से चल ही नहीं सकती। का सुनीता अपने पैरों से चल फिर नहीं सकती। तुमने पिछले साल पर्यावरण अध्ययन की किताब आसपास में रवि भैया के बारे में पढ़ा होगा। रवि भैया देख नहीं सकते, फिर भी किताबें पढ़ लेते थे। वे किस तरह की किताब पढ़ सकते हैं, उस तरह की किताब के बारे में सबसे पहले किसने सोचा? तो आपको तो यहाँ आपका कोई थर्ड में जब आप पढ़ रहे होगे तब आपका कोई चैप्टर होगा आसपास, उसकी उसी के बारे में है। तो ज़रा सोचना कि थर्ड में क्या था, वरना मैं बता दूंगी नेक्स्ट सेशंस में। क आसपास में कुछ ऐसे लोगों के बारे में भी बता बता बात की गई है जो सुन बोल नहीं सकते। यानी कि हमारे आसपास ऐसे भी लोग हैं वो गूंगे और बहरे हैं, सुन और बोल नहीं सकते।
क्या तुम ऐसे बच्चों को जानते हो जो सुन और बोल नहीं सकते? तुम इसे किस तरह अपनी बात समझाओगे? तो ऐसे बच्चों को तो पता है ना, हम इशारों से, ऐसे हाथ के इशारों से हमें अपनी जो साइन लैंग्वेज या साइन लैंग्वेज से हम अपनी बातें एक्सप्रेस कर सकते हैं। अब देखो एक्सरसाइज, एक्सरसाइज का नाम है मेरा आविष्कार। सुनीता जैसे कई बच्चे हैं, इनमें से कुछ देख नहीं सकते तो कुछ बोल या सुन नहीं सकते। कुछ बच्चों के हाथ के हाथ में परेशानी है तो कुछ चल नहीं सकते। यानी कि हमारी सोसाइटी में ऐसे सारे लोग हैं जो ब्लाइंड है, चल नहीं सकते, हैंडीकैप है एट्सेट्रा। तुम ऐसे ही किसी एक बच्चे के बारे में सोचो। यदि तुम्हें कोई शारीरिक परेशानी हो तो अपनी चुनौतियों के बारे में भी सोचो। इस चुनौती का सामना करने के लिए तुम क्या आविष्कार करना चाहोगे, उसके बारे में सोचकर बताओ कि तुम वह कैसे बनाओगे। यानी कि देखो, जैसे ये सुनीता चल नहीं सकती थी तो आविष्कार यानी कि एक पहिया कुर्सी है, उसके बारे में एक पहिया कुर्सी है। जो लोग देख नहीं सकते, सुन नहीं सकते, तो हमें पता है कि जो लोग सुन नहीं सकते उसके लिए तो कान कान के लिए आ, मशीन, अब आविष्कार, मशीन का आविष्कार हो चुका है कि वो मशीन की वजह से अब वो कान में सुन सकते हैं। चल नहीं सकते इसके लिए पहिया कुर्सी है। जो लोग बिल्कुल देख नहीं सकते उसके लिए आज तक कोई आविष्कार नहीं है। जिसकी आँखें बिल्कुल चली गई है उसको बहुत ही प्रॉब्लम है। चलो चश्मा साथ चश्मा आता है तो वो नंबर की बात है, कोई ऑपरेशन करवाते हैं वो कोई दूसरी बात है, लेकिन जिन लोगों की आँखें बिल्कुल चली गई है उसके लिए आज तक कोई ऐसा आविष्कार नहीं सोचा। तो देखो ये जो एक्सरसाइज है वो उसमें आपको सोचना है कि आप है वो किस तरह का आविष्कार बना सकते हो, उसके बारे में क्या सोच सकते हो, उस आविष्कार को आप कैसे बनाओगे। जैसे पहिया कुर्सी है, फिर कान में लगाने वाली जो मशीन है जिससे आदमी सुन सकता है। तो देखो इस एक्सरसाइज में सिर्फ आपको सोचना है कि तुम इन लोगों के लिए क्या करना चाहोगे, क्या आप कोई बड़े होकर ऐसा कोई आविष्कार बनाना चाहेगा। तो सोचना है कि तुम वह कैसे बनाओगे, उसे बनाने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होगी। यानी कि कोई आपको आविष्कार बनाना है तो उसमें कई सारी चीज़ें चाहिए, तो वो भी आपको लिखना है। वह चीज़ें क्या क्या काम कर सकेंगी, यानी कि जो आप चीज़ों का इस्तेमाल उस आविष्कार में करोगे तो उसका इस्तेमाल कब होगा, वो भी आपको सोचना है। उस चीज़ फिर क्या करना है, उस चीज़ का आपको एक चित्र बनाना है, यानी कि उस चीज़ का आपको एक पिक्चर है वो बना देना है। तो ये एक्सरसाइज है जिसमें आपको सोचना है कि जो शारीरिक प्रॉब्लम्स है, जिनके फिजिकल प्रॉब्लम्स है जिसके बॉडी में, इंद्री में, उसके लिए आप कौन सा आविष्कार करोगे। तो आप ये एक्सरसाइज सोचना और अपनी तरीके से सोचना, बताना। जब आप ऐसा कुछ सोच लो तब उसका चित्र भी अपनी रफ बुक में है वो बना डालना। तो देखो हमारा तो यहाँ आज का सेशंस कंप्लीट हो गया। उसके अलावा हमारा ये चैप्टर नंबर ट्वेल्व है वो भी कंप्लीट होता है। बहुत ही अच्छा चैप्टर था। जब हम नेक्स्ट सेशंस में मिलेंगे तब हम चैप्टर नंबर थर्टीन उसके बारे में पढ़ेंगे। सो तब तक के लिए सभी को गुड बाय।